नमस्कार दोस्तों, आप सभी साधकों को, सभी साधु संतों को, सभी जिज्ञासु और जितने भी अपने मित्र हैं, स्नेही हैं, उन सबको मैं प्रणाम करता हूँ। और जितने भी हमारे नए सदस्य हैं उन सब का अपने चैनल में स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जीवन बहुत सारी कार्य होने के कारण व्यस्तताओं में चलता है और इसमें हर एक साधक को मेरे लिए समय दे पाना संभव नहीं होता, क्योंकि होता क्या है कि कुछ आदमी तो वैसे ही यूट्यूब पर आते हैं, लेकिन हमारी एक पीछे पृष्ठभूमि है, हम लोग साधना क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, इसलिए हमारे पास इतना टाइम नहीं निकल पाता। तो मैं क्षमा चाहूँगा और आप सभी से आशा करूँगा कि ईश्वरी की कृपा से आप सभी ठीक ठाक होंगे और ये आशा करूँगा कि आप इस चीज़ को मेरी नज़रअंदाज कर देंगे व्यस्तता को। अब क्या करूँ, मजबूरी है, आप सभी भाई बहनों के काम होते हैं तो वो करने पड़ते हैं। आ, मेरे माननीय मित्र बंधु भाई बहन और सभी साधक जन, सभी आ, जो मित्र हैं, इनके लिए मैं लाया हूँ आज एक ऐसी गुप्त साधना जो कि यूट्यूब पर शायद पहली बार दी जा रही है। ये क्षेत्रीय देवता की साधना है दोस्तों। जो इस देवता को जानते हैं उनको तो इस देवता की शक्ति का अनुमान है, लेकिन क्षेत्रीय देवता की जब हम साधना डालते हैं तो उस पर बिना आ, कोई एक्शन पहले हमें लेना पड़ता है, पहले आजमा कर देखना पड़ता है उसको, ठीक। जब उसकी कार्यक्षमता इतनी होती है, वो मंत्र काम करता है, या जब हम उसे आजमा लेते हैं तभी परीक्षा के बाद ही वो मंत्र हम डालते हैं। दोस्तों, इस विषय, आज का जो विषय है वो है आकाश कामिनी माता, जिसे आकाश कामिनी, आकाश मोहिनी, आकाश भवानी बोलते हैं। ये परी की कैटेगरी की एक देवी होती है। वस्तुतः इसका जो वर्ग होता है वो देवी का वर्ग है, लेकिन इसकी जो चेष्टा रहती है सारी, जो ध्यान इत्यादि है, वो सब देवी का ही रूप है। ये एक ऐसी कन्या मान लो कि बारह तेरह वर्ष की कन्या है और किशोरी रूप है इसका। और ये कई साधकों को पीले रंग की फ्रॉक या लाल रंग की फ्रॉक या सफ़ेद रंग की फ्रॉक डाले हुए एक कन्या दिखाई देनी पड़ती है। तो वस्तुतः क्या होता है, इसका जो कंसर्न है वो कंसर्न है जो मथुरा में भगवान कृष्ण के पहले ज्येष्ठ उनकी बहन जो हुई थी, जो यशोदा माता के अपना गर्भ से हुई थी, कि क्षमा चाहूँगा मुझे अभी उसका ध्यान नहीं आ रहा। तो वो जो कन्या जब देवकी का आठवां गर्भ जो बोला था आकाशवाणी ने, तो जब हाथ से छूटा और देवी वो उड़ गई, तो उन्होंने बोला कि कृष्ण तेरी तेरा काल तो है कंस कहीं और जन्म ले चुका है। तो वस्तुतः आकाश कामिनी को जिस साधक से मैंने ये मंत्र लिया है वो उसी देवी के साथ जोड़ते हैं और उसी देवी के साथ जोड़ करके उसको मान के चलते हैं। तो दोस्तों मैं मंत्र आपको बता रहा हूँ। ओम नमो कंस के हाथ से छूट भवानी, जा आकाश विराजे, दसों दिशा को बांध भवानी, नमो आकाश कामिनी, अष्टभुजी तेरा सब रूप, सर्र से आए सट से जाए, देश से विदेश की खबर बताए, भगत जनों के काज बनाए, ना आए माता तो सातों डाली शीतला की आन, माता विंध्याचल वासिनी की, माता काली की आन, लोना चमारी की विद्या फिरे फुरे छू, कनक कामिनी फूलों की फूलों का हार, आकाश कामिनी करे सिंगार, तन मोहे मन मोहे मोहे सारा देश, सात जात की विद्या मोहे, सब जन को ना मोहे, आकाश कामिनी तो दुहाई काली माता की, चौंसठ योगिनियों की आन, लोना चमारी की विद्या फुरे छू। दोस्तों ये मंत्र मैंने दो तीन दिन तक किया है और मुझे अच्छा रिस्पॉन्स आया। इतनी ज़बरदस्त वाइब्रेशंस मुझे कभी महसूस नहीं हुई। आकाश कामिनी एक देवी वर्ग की शक्ति है और परी नहीं कह सकते इसे, ये सती रूपा है, देवी है और बहुत स्पीड है इसकी। ठीक, अब क्या है कि मेरी मुलाकात मेरे एक मित्र हैं यूपी के, अब उन उन उनसे उनके संपर्क में एक मित्र थे, तो वो ओझा थे, उनसे मेरी मुलाकात हुई तो कुछ ज्ञान का आदान प्रदान हुआ। उनको आकाश भवानी का आशीर्वाद प्राप्त था। तो जैसे मुझे पता नहीं कि।
कैसे क्या उनके मन में प्रेरणा आई तो बातचीत चलने लगी, कुछ ज्ञान उन्होंने लिया और कुछ ज्ञान उन्होंने दिया। तो ये मंत्र उन्होंने हाल ही में मुझे दिया, मुझे जंचा और मैंने दो तीन दिन तक किया है और बहुत अच्छा मुझे इसका रिजल्ट आया। क्योंकि मैंने जो पहले पोस्ट डाली थी वो मेरे गुरुजी का गुप्त मंत्र है, उन्होंने मुझे दिया था आकाश कामिनी का, उसमें मैंने मंत्र नहीं डाला था, लेकिन इस पोस्ट में वो वो कमी मैं पूरी कर देता हूँ। इसमें ये जो मेरे पास पहले मंत्र था मैंने उससे पाँच सात बार जो है काम भी लिया है और काम लेने के बाद जो है आ, काम हुआ भी है। इस जो है उसके बाद में अब डी के डी ही जो डी देवता होते हैं, जो समझिए क्षेत्रीय देवता होते हैं, जैसे हमारे भूमिया बाबा उनके डी होते हैं, ठीक है। तो उसके ऊपर फिर मैं एक वीडियो भी बनाने वाला हूँ। लेकिन आप चीज़ एक चीज़ आपको बता दूँ, आकाश कामिनी का जो भोग दिया जाता है, जितना भी भोग आकाश कामिनी माता को आप दोगे, वो पहले बांस की लकड़ी से एक तिपाई का निर्माण होता है और तिपाई का निर्माण करने के बाद उसके ऊपर मध्य में मट्टी का एक कोसा रखा जाता है, ठीक है। कोसे में आग जलाई जाती है। आग जब जलाई जाती है तो सभी होम अग्यार और वैसे ही दीपक ऊंची जगह पे यानी आकाश में ही जलाया जाता, उसको आकाश में ही दिया जाता, भूमि पे नहीं दिया जाता। वस्तुतः क्या होता है, बाकी देवी देवता जितने हैं सभी भूमि पे चलते हैं, लेकिन ये एक देवी ऐसी है कि आकाश में ही इसका भोग प्रसाद देना पड़ता है। अब एक चीज़ की इसमें मैं नॉलेज और आपके लिए डाल रहा हूँ, वो है धार, जिसे अर्घ बोलते हैं, उसे डरकोना भी बोला जाता है क्षेत्रीय भाषा में। उसके ऊपर वस्त मैंने विस्तृत रूप से लेख में डाल दिया है, कच्ची धार कैसे बनेगी, पक्की धार कैसे बनेगी, कौन से देवता के निमित्त कौन सी धार बनेगी, ठीक है, कैसे बनेगी, ये मैंने उसमें डाल दिया है। आप पोस्ट को पढ़िएगा, मैं नीचे लिंक दे रहा हूँ वीडियो के, उस लिंक पे टच कीजिएगा, आपका मोबाइल जो है ब्राउज़र मांगेगा कि कौन से ब्राउज़र से खोलूं। तो जब भी आप ब्राउज़र सेट कर लोगे तो आपके सामने मेरे ब्लॉग खुल जाएंगे, उस ब्लॉग में आपको जो है सारा लेख मिल जाएगा। अब जो मैं इस साधना के निमित्त आ जाता हूँ थोड़ा सा विषय पे।
इस साधना को आपने दिवाली से 11 दिन पहले शुरू करना है, ठीक है। दिवाली से 11 दिन पहले आपने शुरू करना है और शुरू करने के बाद आपने प्रतिदिन पांच माला जाप करना है रात्रि में और 108 आहुति देनी है प्रतिदिन, तभी आपकी पूजा संपन्न होगी। और जब भी आप आहुति दे चुके हों, एक नींबू काट करके देवी के निमित्त उसी मंत्र द्वारा आपने देवी को अर्पित करना है, ठीक है। तब आपकी पूजा संपन्न होगी। आपका आसन और वस्त्र पीले होंगे और मुख पूर्व की ओर होगा, माला रुद्राक्ष की होगी। ब्रह्मचर्य का व्रत वो मैंडेटरी है। माता के चरणों में ध्यान रखिए, इसी से आपको सिद्धि प्राप्त होगी। सिर्फ गुरु आज्ञा से आप ये साधना कर सकते हो, क्योंकि ये देवी इतनी खतरनाक है ना भाई, ये सीध अगर रुष्ट हो गई सीधा सीधा जान लेती है, ये बख्शती नहीं है। जितनी भोली भाली इसकी मुखाकृति है ना, उस पर मत जाना, बहुत भोली है, मोह लेती है, ठीक है। लेकिन जब पलटा मारेगी तो आदमी की सीधा खून फेंक के मरेगा आदमी। वो है आकाश कामिनी आकाश मोहिनी की विद्या मैं आपको ये दी, ठीक। अब इसमें एक चीज़ और है, नीचे मैंने आपको अर्घ वगैरह जो है वो उसके लिए डिटेल्ड मैंने बता दी है, उसको कीजिएगा। और जो है अधिक जानकारी के लिए मेरे व्हाट्सएप नंबर के ऊपर संपर्क किया जा सकता है। जो साधक आगे बढ़ना चाहते हैं, जो साधक तांत्रिक बनना चाहते हैं, जो साधक चाहते हैं कि हमारे नॉलेज का क्षेत्र बढ़े, तो उन साधनों से, साधकों से मैं एक निवेदन करूंगा, आप कुछ मत करो, कहीं मत भटको, खाली जितने वीडियो मैंने डाले हैं ना उनको देख लो, पहले अपनी नॉलेज बढ़ा लो। जब आपकी नॉलेज बढ़ेगी तभी आप करोगे। दूसरी बात, कुछ मेरे पास ऐसे बंदों के व्हाट्सएप के ऊपर ऐसे कमेंट आते हैं, ऐसे इतने उतावले बंदे, रे भैया जब पहले तेरे में धैर्य नहीं है, जब तुझे मैं देवता की उपासना में बटा बिठा दूंगा, तो इतना भीरू आदमी तो फिर आगे कुछ कर भी नहीं सकता। अगर आप मुझसे कुछ प्राप्त करना चाहते हो, अगर आप वाकई में मुझे कुछ समझते हो और कुछ मंत्र वगैरह लेने की इच्छा होती है, तो आपको अपने मन में धैर्य धारण करना होगा। जब आप मेरे लिए धैर्य नहीं कर सकते तो फिर आप देवता के लिए क्या धैर्य करोगे। दूसरी बात, एक इम्पोर्टेंट चीज़ आपको मैं बताता हूँ। जो ये तंत्र की लाइन है, इसमें छोटे-छोटे चुज्जे यानी कि कम उम्र के लड़के बच्चे जिनके अंदर बचपना है, वो लोग घुस रहे हैं। मुझे इसमें कोई दुख नहीं है, यंग है, ठीक है, यंग कम्युनिटी को इसके बारे में अवेयर होना चाहिए। लेकिन होता क्या है, जो यंग कम्युनिटी होती है उसमें थोड़ा सा धैर्य की कमी होती है। कहते हैं ना कि धीरे धीरे रे मन धीरे सब कुछ होए। भैया रिजल्ट तो आ जाते हैं तत्काल में भी, आप उतना नहीं कर पाओगे। जो छोटे-छोटे बच्चे लगे हुए हैं उनको कहूँगा भटको नहीं, पहले आप वीडियोस देखो और धैर्य बनाओ। कार्य भी होते हैं, सब कुछ होता है, चिल्लाने से कुछ नहीं होता। बाकी मेरी तरफ से आप सभी को विजयदशमी एकादशी पर्व की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। ईश्वरी करी करेंगी कि आपका कल्याण हो, आपको साधनाओं में सफलता मिले और आप हर कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ें, ऐसी मनोकामना करते हुए मैं आपसे लेता हूँ इजाज़त। जय जय सीताराम, जय जय सीताराम, जय जय सीताराम, जय जय।